जो स्त्री एक मा ना बनने का फैसला करती हैं तो आप अरे मैं उनको अवार्ड दूँगा तो उन्होंने आपको वकील चुना है और आपको उनका केस लड़ना है तो आप क्या माफ केजी मुझे सुनाई नहीं दिया एक स्त्री है और वो बच्चे नहीं चाहती और उन्होंने आपको वकील चुना है और आपको उनका केस लड़ना है तो आप ऐसी स्त्री के पक्ष में क्या कहेंगे जो बच्चे नहीं पैदा करना चाहती मैंने कहा उन्हें समानित करना चाहिए मैं भारत में ये घोशना कर चुका हूँ यूवास्त्रियां जो बच्चा पैदा कर सकती हैं और ना पैदा करने का फैसला करती हैं हम उन्हें अवार्ड देना शुरू करेंगे क्योंकि इस समय आप दुनिया की जो सबसे बड़ी सेवा कर सकते हैं वो है इस दुनिया की आबादी को और ना बढ़ाना ठीक है? अगर मान लीजी आप एक शेरनी होती मेरा मतलब है एक फीमेल टाइगर तो मैं आपको प्रोजसाइद करता प्रीज बच्चे पैदा कीजिए क्योंकि वो प्रोजाती खत्रे में हैं आप जानते हैं देखे हम खत्रे में नहीं है आप जहां भी जाएं वहां भीड मिलेगी देश को बचाने के लिए दीवार बनानी पड़ती है वरना लोग घुसाएंगे पहले से ही कितनी ज्यादा पहले से ही हर जगा बहुत ज़ादा अबादी है तो यह ऐसी चीज है जिसे बहुत बुनियादी तरीके से देखा जाना चाहिए यह इसलिए हो रहा है क्योंकि यह जरूरत यह जरूरत अंदर मौजूद है बच्चे पैदा करना हमारी एक स्वभाविक जरूरत है जो भी तरक कोई दे एक समय पर शरीर आदेश देता है शुक्र है इसमें बहुत दर्द वगरा शामिल है वरना पता नहीं क्या होता तो इस जरूरत से परे अगर किसी को जाना है तो इसे जबरदस्ती अंदेखा करने के बजाए अगर आपकी पहचान स्वभाविक रूप से आपके शरीर से परे चले जाए तो आप देखेंगे कि ये जरूरतें बिल्कुल गायब हो जाएंगी फिलहाल मैं चाहता हूँ कि लोग ये समझे एक बच्चा आपकी जरूरत नहीं है आपकी जरूरत है भागीदारी फिलहाल आपकी समस्या ये है कि आप लोगों के साथ भागीदारी तब तक नहीं दिखा सकते जब तक कि वे आपके शरीर से न जन्मे हूँ आपकी शरीर के रूप में पहचान इतनी मजबूत है कि आप इन्हें अपना मान कर खुद में शामिल नहीं कर पाते अरे ये मेरे शरीर से जन्मा है, ये मेरा है, वो ऐसा इसलिए है क्योंकि आप अपने ही शरीर में फसे हैं वजय बस यह है उसे आपके ही शरीर से जन्म क्यों लेना चाहिए, ज़रूरी नहीं है इंसानों की ख्षमता इससे ज़ादा है ये पशू प्रकृती है, ये प्रकृती प्रजाती के कायम रखने के लिए बिल्कुल जरूरी है लेकिन अब प्रजाती का कायम रहना जागरूख होकर आबादी को थोड़ा कंट्रोल करने पर निर्भर है 20. सदी की शुरुवात में, 1910 में हमारी आबादी बस 158 करोड थी, मान लीजे 160 करोड, अब हम 760 करोड हैं, वर्ष 2050 तक अनुमान है हम 1030 करोड हो जाएंगे जब हम 1030 करोड हो जाएंगे तो मैं यहां नहीं रहना चाहता है हलो, मैं चाहता हूँ कि आप कल्पना कीजे दुनिया की आबादी का 50 प्रतिशत बढ़ना, आप कल्पना कर सकते हैं कि कितनी समस्याइं आएंगी हम यह सुनिश्चित कर रहे हैं कि हमारे बच्चे इस धर्ती पर अच्छे से नहीं जी पाएंगे ज्यादा बच्चे पैदा करके यह बहुत ज़ादा जरूरी है हमें समझना चाहिए कि इसकी वज़ा सिर्फ बेलगाम बच्चे पैदा करना नहीं है नहीं ऐसा नहीं है, उसे कंट्रोल किया गया है यह बस इसलिए है क्योंकि हमारा अनुमानित जीवनकाल बढ़ रहा है जो अद्बुत है उदाहरन के लिए भारत में जब अंग्रेज भारत छोड़ कर गए हमारा अनुमानित जीवनकाल 28 साल था आप में से कितनों की उमर 28 से जादा है आप सभी मर चुके होते इसका मतलब था मैं चाहता हूँ कि आप समझें 28 साल आज ये 70 साल हो गई है ये 70 साल की आजादी में एक जबरदस्त उपलब्धी है तो जब हमने मृत्यू अपने हाथ में ले ली है तो क्या हमें जन्म भी अपने हाथों में नहीं लेना चाहिए मैं कोई सिधान्त नहीं बता रहा हूँ मैं आसान से गनित की बात कर रहा हूँ हलो जब हम मृत्यू को अपने हाथ में ले लेते हैं तो क्या हमें जन्म को भी अपने हाथों में नहीं लेना चाहिए अगर हम ऐसा नहीं करते अगर हम जागरूख होकर अपनी आबादी को कंट्रोल नहीं करते तो प्रकृती इसे बहुत ही क्रूर तरीक ऐसे करेगी अगर आप उस दिन का इंतजार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं पर हम इंसान हैं इसलिए ये अच्छा होगा कि इसे जागरूख होकर करें है न